Hello everyone, welcome back to the channel. Hope आप सब अच्छे हैं। आज के वीडियो में मैं आप लोगों से दो चीज़ शेयर करूंगी। एक है ये राइस कंटेनर जो मैंने अमेज़न से मंगाया है। ये काफ़ी अच्छा है और इसका मैं review दूंगी। और ये कोई पेड प्रमोशन नहीं है, ये एक बस मैं नॉर्मल सा दिखाऊंगी कि कैसा है ये, और मुझे काफ़ी अच्छा लगा तो मैं आप लोगों के साथ बस शेयर करना चाहती हूँ। काफ़ी टाइम से आ, मैं सोच रही थी कि एक राइस कंटेनर लूँगी जिसके लिए मुझे बार बार राइस को रिफ़िल नहीं करना पड़े, क्योंकि क्या होता है हम लोग लगभग टेन के जी राइस लगता है वन मंथ में, तो बार बार रिफ़िल करने में मेरे पास एक छोटा सा डब्बा है उसको बहुत दिक्कत होता है। तो इसमें क्या होगा, एक ही बार में जैसे ये आप देख सकते हैं ये U-Miss ब्रांड का है और ये बोला है कि इसमें लगभग ट्वेंटी फाइव एल बी मतलब इलेवन के जी तक राइस आ जाएगा। तो I hope कि इसमें उतना चावल आ जाए। तो देखते हैं फिर राइस डाल के कि इसमें कितना राइस आता है। तो राइस डालने से पहले जो भी इसका सेट करने के लिए जो भी चीज़ें दिए हैं मैं उसको अच्छे से सेट कर ले रही हूँ। तो ये एक ऊपर रिंग दिया था और उसको अच्छे से लगा के ताकि वो जो एक इसका जो एक कवर है वो अच्छे से सील हो सके। एंड ये नीचे भी इसको लगाने के लिए कुछ दिया है ताकि ये एक जगह में स्टेबल रह सके, तो वो सब भी मैंने अच्छे से लगा लिया, क्योंकि अगर आप इसको नीचे ज़मीन में रख रहे हैं तो ये स्टेबल रहना चाहिए। तो एक गड़बड़ हो गई, जब मैं राइस डाल रही थी वो वीडियो ऑन ही नहीं हुआ, तो मैं यहाँ पे फिर बाद में देखी कि वो वीडियो तो ऑन ही नहीं था। तो राइस डल गया है। तो मेरे पास लगभग एक फाइव के जी का पूरा राइस था और एक वन एंड हाफ़ के जी था, लगभग साढ़े छः के जी का राइस था। तो आप लोग देख सकते हैं आराम से आ गया है और काफ़ी जगह भी बचा हुआ है। तो मुझे लगता है इसमें ग्यारह नहीं तो दस के जी राइस तो आराम से ही आ जाएगा। नेक्स्ट टाइम कभी टाइम मिलेगा तो मैं दिखा दूँगी पूरा दस के जी डाल के। तो इसके साथ एक अटैचमेंट दिया है, लाइक एक कप टाइप का दिया है जो आप डायरेक्ट यहाँ पे रख सकते हैं। और जब तो इसमें और आप लोग देख सकते हैं कि एक मार्किंग दिया हुआ है जिससे आप लोगों को पता चलेगा कितना राइस बचा हुआ है या और कितना खाली है। तो ये ट्रांसपेरेंट है, इसके थ्रू आप लोगों को दिख जाएगा। तो ऐसा कंटेनर इंडिया में भी मिलता है, थोड़ा कॉस्टली होता है बट ये काफ़ी ड्यूरेबल है और काफ़ी अच्छा क्वालिटी का है। तो क्या होता है मतलब एक बार आप ख़रीद लीजिए फिर कोई झंझट नहीं है राइस निकालने का या कुछ भी करने का। तो मुझे तो ये काफ़ी अच्छा लगा।
क्योंकि जगह भी कम ले रहा है और काफ़ी अच्छा है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि एक बटन जैसा दिया हुआ है, तो जब भी राइस जितना भी चाहिए होता है एक बार में काफ़ी सारा राइस आ जाता है। तो उस राइस को आप इसी सेम कप में धो के फिर यहाँ से पानी निकालने के लिए भी जगह दिया हुआ है और अच्छे से धो के इसी में पानी भी निकाल के फिर डायरेक्ट इसको बना सकते हैं। तो मुझे तो ये काफ़ी अच्छा लगा, आप लोग भी कमेंट सेक्शन में बताइएगा आप लोगों को कैसा लगा एंड आप लोग भी अपने घर में यूज़ कर सकते हैं। यूएस में ये मैंने जो यूज़ किया है U-Miss ब्रांड का है। इंडिया में आप लोग अमेज़न में सर्च कीजिएगा, कोई दूसरा ब्रांड का होगा। और ये काफ़ी यूज़फुल है, मुझे लगता है काफ़ी जगह भी बचा लेगा। आज हो गया है यहाँ पे फ्राइडे, तो हम लोगों को आज सारा के स्कूल जाना है और उसके स्कूल में आज एक इवेंट है Flap Jack. तो चलिए देखते हैं आप लोगों को वो इवेंट दिखा पाते हैं कि नहीं। तो हम लोग यहाँ सारा के स्कूल पहुँच गए हैं और देखते हैं चलिए अंदर क्या होता है। तो अभी हम लोग अंदर जा रहे हैं और सबको एक को क्यू में खड़ा होने बोला है एंड आगे जाके जो Flap Jack with families है वो स्टार्ट हो रहा है। और आगे आप लोग देख सकेंगे कि सारे टीचर्स जो भी है वो लोग यहाँ पे खड़े हैं और वो लोग हम लोग को सर्व कर रहे हैं। तो बेसिकली ये एक इवेंट था जहाँ पे आ, सब फैमिलीज़ को बुलाया गया है ताकि सब एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट कर सके, टीचर के साथ इंटरेक्ट कर सके और एक दूसरे को जान सके। तो ये हमारे लिए भी एक नया एक्सपीरियंस है।
Thank you.
और क्योंकि लास्ट टू इयर्स कोविड था तो स्कूल का भी ये आफ्टर टू इयर्स पहला इवेंट है जहाँ पे सारे पेरेंट, टीचर एंड जो भी स्टूडेंट्स है वो बड़ा एक इवेंट में आ रहे हैं।
Thank you.
तो यहाँ हम लोगों को पैनकेक एक्चुअली दिया गया है, ये पैन Specially ये Flap Jack पैनकेक का ही इवेंट था।
Sara, take.
तो यहाँ के लोग पैनकेक बहुत पसंद करते हैं और छोटे बच्चे लोगों के लिए भी छोटा-छोटा पैनकेक बनाया गया था।
Yeah, yeah.
तो यहाँ से फिर हम लोग आ, आगे चले गए और फिर हम लोगों को जो maple syrup है इसके ऊपर काफ़ी अच्छा लगता है, फिर वो भी दिया गया।
No problem. Thank you. Sara, let's go. Yeah.
तो यहाँ सारा अपना मैपल सिरप ले रही है और यहाँ पे कोशिश किया जाता है कि सारे बच्चे अपना काम खुद से करें, तो सारा अब सीख गई है।
Thank you. Yeah. Let's go, Sarah.
और यहाँ उसकी क्लास टीचर भी थी तो उसको हाई की और उन वो बटर दे रही थी सबको।
Say hi.
तो सारा ने बोला हाँ मुझे भी बटर चाहिए।
Thank you. Good morning.
तो फिर वो आगे गई एंड जो क्लास Teacher की असिस्टेंट है वो भी थे वहाँ पे, तो वो उनको भी हाई बोली।
Yeah. Thank you. See, your sir, Sarah, Mr. Collins say hi.
And आगे जाके फिर जो भी जूसेस थे काफ़ी सारे ऑप्शन रखे हुए थे, ऑरेंज था, ग्रेप्स था एंड I think और एक एप्पल जूस था। तो हम लोग को पूछा गया कौन सा, तो सारा अपना लेके आई, तो हम लोग थ्री जूसेस लेके आए। एंड फिर उसके क्लास के जो फ्रेंड थे उन लोगों के साथ हम लोग बैठ के वहाँ पे breakfast किए। एंड breakfast के बाद फिर हम लोग को बोला गया आप लोग स्कूल को एक बार और एक बार देख सकते हैं। तो सारा हम लोगों को लेके गई जहाँ पे वो लास्ट टाइम एक बुक लेके आई थी घर, उसको एक बुक मिला था। अभी उन लोगों का मंथली वाइज रीडिंग चल रहा है, जो भी कंप्लीट कर रहा है उनको इस मशीन से, वेंडिंग मशीन से बुक मिल रहा है। तो सारा फिर हम लोगों को अपने क्लासरूम तक ले गई। अब वो जान गई है उसका क्लासरूम कहाँ है और कैसे जाना होता है। तो वो बोली कि आप लोगों को जाने या पकड़ने का ज़रूरत नहीं है, मैं खुद से ही चढ़ जाऊँगी। तो यहाँ सारा का क्लासरूम है, मतलब आगे जाके है। और यहाँ पे एक प्ले रूम जैसा है जहाँ पे बास्केटबॉल या वॉलीबॉल ये सब सिखाया जाता है और ये काफ़ी अच्छा था। तो सारा बोले अभी हम लोगों को यहाँ पे जस्ट आके यहाँ पे हम लोग बैठते हैं और उन लोगों को कुछ तो एक्टिविटी कराते हैं। तो वो ठीक से नहीं बोल पाई, बट हाँ जो हायर क्लास के जो बच्चे हैं उन लोगों को यहाँ पे बहुत अच्छे से आ, कुछ खेल, मतलब जो भी इंटरेस्टेड होता है वॉलीबॉल या बास्केटबॉल में, उन लोगों के लिए काफ़ी अच्छा सा एक खेलने का जगह बना हुआ है। तो उसके बाद फिर हम लोग सारा के क्लासरूम के तरफ जा रहे हैं एंड उसकी टीचर हम लोग को मिल गई और वो काफ़ी सारा मैंने उनसे बात किया, वो भी काफ़ी सारा इन्फॉर्मेशन दी और सारा अपने क्लासरूम में चली गई। और आगे जाके हम लोग एक पेंटिंग देखी, ये वाला पेंटिंग सारा ने किया है। तो ये यहाँ पे सब बच्चों का पेंटिंग रखा हुआ है। तो काफ़ी अच्छा लगा हम लोगों को ये इवेंट और होपफुली आप लोगों को भी ये वीडियो अच्छा लगे। तो वीडियो अच्छा लगेगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा एंड वीडियो को शेयर कीजिएगा एंड ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।